अस्सलाम वालेकुम, good morning junior stars. How are you? Today we will learn backward counting. ठीक है, आज हम बैकवर्ड काउंटिंग के बारे में सीखेंगे कि बैकवर्ड काउंटिंग क्या है। काउंटिंग तो आप लोगों ने लिख ली है, वन से फिफ्टी तक, वन टू फिफ्टी आपने काउंटिंग लिख ली है, उसे हम फॉरवर्ड काउंटिंग कहते हैं। जो आज आप सीखने जा रहे हैं इसे बैकवर्ड काउंटिंग कहते हैं, यानी उल्टी गिनती। चलिए आज मैं आपको बैकवर्ड काउंटिंग के बारे में बताती हूँ कि कैसे लिखते हैं। आप इसे देखिए और गौर से समझ के फिर मैं आपसे पूछूंगी भी कि आपको समझ आई है या नहीं, ठीक है। <clears throat> आज हम बैकवर्ड काउंटिंग टेन टू ज़ीरो लेके जाएंगे, ठीक है। और नेक्स्ट टाइम इंशाल्लाह हम twenty to zero, thirty to zero इस तरह से काम अपना करेंगे इंशाल्लाह। अब आप ये देखिए, यहाँ सीढ़ियाँ बनी हुई हैं, ठीक है। तो मेरे साथ आप काउंट कीजिए कि कितनी सीढ़ियाँ हैं। यहाँ हम लिखेंगे ज़ीरो, क्योंकि यहाँ सीढ़ी नहीं है, यहाँ पे सीढ़ी नहीं पड़ी हुई, ठीक है। ये हो गया ज़ीरो, बहुत बड़ा ज़ीरो। यहाँ से स्टार्ट करेंगे, one two three four, jump लगा रहे हैं ना हम, सीढ़ियाँ चढ़ते जा रहे हैं। Five six seven eight nine ten. Ten सीढ़ियाँ हैं यहाँ पे, ठीक है। आपने मेरे साथ काउंट की हैं। यहाँ पे देखिए टेन पे, इन सीढ़ियों पे यहाँ आपका प्लेइंग रूम है, यहाँ आप खेलने के लिए आए हैं, ठीक है। ये आपका प्लेइंग रूम है। आपने ये देखिए टेन सीढ़ियाँ चढ़ के आप अपने प्लेइंग रूम में आए हैं। कुछ देर के लिए आपकी मम्मा ने कहा है कि चलें थोड़ी देर के लिए खेल लें आप जाके, लेकिन अभी आप खेल ही रहे हैं कि आपकी अम्मी ने आपको आवाज़ दी कि बेटा ज़रा बात सुने मेरी। अच्छा जी, अब आपने वहाँ से निकलना है और अपनी अम्मी के पास पहुँचना है। तो आपने क्या करना है कि आपने अब उल्टी गिनती शुरू कर देनी है, ठीक है ना। पहले आप वन से काउंट किया था, आप टेन तक पहुँचे थे, अब आपने टेन से उल्टी तरफ आना है, क्योंकि आप नीचे उतर रहे हैं ना, बैक जा रहे हैं, वापस जा रहे हैं आप, ठीक है। तो मेरे साथ पढ़िएगा आप लोग, ten Nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one and zero. ठीक है? अब हम यहाँ लिखेंगे कि बैकवर्ड काउंटिंग लिखेंगे कैसे। ये तो आप लोगों ने देखा ना कि सीढ़ियाँ आपकी यहाँ पे टेन सीढ़ियाँ हैं और आपने इसको उल्टा भी करके गिन मिल लिया, ठीक है? क्योंकि आप अम्मी की बात सुने, नीचे आए हैं तो आपने ये काउंट की, ठीक है? तो आपने कैसे काउंट की वो आपने यहाँ लिखना है, ठीक है? यहाँ से स्टार्ट, टेन, ठीक है? टेन के बाद क्या था? नाइन, हम यहाँ नाइन लिखेंगे, नाइन, नाइन के बाद एट, यहाँ हम एट लिखेंगे, एट के बाद सेवन, यहाँ सेवन आएगा, सेवन के बाद सिक्स, यहाँ हम सिक्स लिखेंगे, फाइव, फोर, थ्री, टू, यहाँ हम टू लिख देंगे, वन एंड ज़ीरो। हमारा पेज क्योंकि छोटा है तो इसलिए एंड पे आके हमने कोई बॉक्स नहीं छोड़ा, ठीक है? अब आप मेरे साथ पढ़िएगा, ये बैक काउंटिंग है, आप जल्दी जल्दी पढ़ेंगे तो आपको ये याद होता रहेगा, ठीक है? Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero, ठीक है? ये है आपकी backward counting ten to zero. उम्मीद है आपको अच्छी से समझ आ गई होगी। इंशाल्लाह हम इसे थोड़ी सी गेम में भी लेके आएंगे, खेलते खेलते हम बैकवर्ड काउंटिंग सीखेंगे इंशाल्लाह। अल्लाह हाफिज़।